हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है कन्वर्ट इनटू ग्राम। देखो हमें इसको किसमें कन्वर्ट करना, ग्राम में। हमारे पास नाइन के जी, हमें इसको करना कन्वर्ट ग्राम से। तो हमें पता होना चाहिए कि वन के जी में वन के जी इक्वल टू कितना होता है, वन थाउजेंड ग्राम होता है। कितना होता है, वन थाउजेंड ग्राम। अब नाइन ग्राम में कितना होगा, तो नाइन ग्राम में कितना होगा, नाइन इंटू वन थाउजेंड कर दो भाई, कितना हो जाएगा, नाइन वन जा नाइन, वन टू थ्री, तो one two three, nine thousand gram हो जाएगा। तो हमारा कितना आ जाएगा, नाइन थाउजेंड ग्राम हो जाएगा भाई। ठीक है, आपको सिंपली क्या करना, मल्टीप्लाई करना, क्योंकि हमें मालूम होना चाहिए वन के जी में कितना होता है, वन थाउजेंड ग्राम होता है। तो नाइन में कितना होगा भाई, नाइन थाउजेंड, नाइन थाउजेंड होगा। मल्टीप्लाई किया हमने nine into thousand, nine thousand, तो हमारा नाइन थाउजेंड ग्राम हो गया। ओके, सिक्सटीन के जी, अब सिक्सटीन के जी है भाई, हमें जब मालूम है कि one equal to one thousand gram होता है, सिक्सटीन में क्या होता है, सिक्सटीन मल्टीप्लाई वन थाउजेंड, तो सिक्सटीन वन जा sixteen, one two three, one two three, कितना हो रहा है, सिक्सटीन थाउजेंड ग्राम। तो कितना होगा, सिक्सटीन थाउजेंड ग्राम। ओके, ऐसे टेन के जी एट हंड्रेड ग्राम। अब टेन के जी भाई, जब वन के जी इक्वल टू कितना है, वन थाउजेंड है, तो टेन में कितना हो जाएगा, टेन इंटू वन थाउजेंड हो जाएगा। कितना हो जाएगा ये, वन टू थ्री जीरो ये है एक है, ten thousand, one ten, hundred thousand, ten thousand. लेकिन हमारा एट हंड्रेड ऑलरेडी ग्राम में, तो इसको यहाँ ऐड कर देंगे भाई। हमको टेन के जी तो हमारा क्या आता है, के जी में था ये हंड्रेड ग्राम में, एट हंड्रेड ग्राम में, तो इसको प्लस करेंगे जीरो जीरो एट जीरो वन, तो कितना हो जाएगा, ten thousand eight hundred grams हो जाएगा। ओके, ऐसे नाइन के जी नाइन्टी सेवन ग्राम है, तो नाइन के जी को कन्वर्ट करेंगे तो नाइन इंटू थाउजेंड कर देंगे भाई, तो कितना आ जाएगा, नाइन थाउजेंड आ जाएगा। और नाइन्टी सेवन को हम प्लस करेंगे क्योंकि ये ऑलरेडी किसमें है, कि ग्राम्स में, तो सेवन नाइन जीरो नाइन, तो nine thousand ninety seven grams हो जाएगा। ओके, सिक्स के जी सिक्स ग्राम, बस सिक्स के जी को कन्वर्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा, सिक्स हंड्रेड, सिक्स के जी करेंगे तो सिक्स इंटू वन थाउजेंड करना पड़ेगा, तो कितना हो जाएगा, सिक्स थाउजेंड। और सिक्स grams में तो इसको तो प्लस कर दो भाई, सिक्स जीरो जीरो सिक्स, तो six thousand six hundred. Okay, ऐसे हम ट्वेंटी वन के जी को कन्वर्ट करेंगे तो हमें मालूम है वन में कितना होता, वन थाउजेंड होता भाई, तो ट्वेंटी वन में कितना होगा, मल्टीप्लाई कर दो तो ट्वेंटी वन थाउजेंड grams हो जाएगा। ओके।